सो गाइज़, ये शॉर्ट जैकेट बनाने के लिए आप स्क्रीन पर मेजरमेंट देख सकते हैं। ये मीडियम साइज़ जैकेट है। अगर आपको छोटा साइज़ या बड़ा साइज़ बनाना है तो आप साइज़ को कम ज़्यादा कर सकते हैं, बस आपको फॉर्मूला यही लेना होगा, यानी इसी फॉर्मूले से कटिंग करनी होगी। अब देखिए, ये जैकेट बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये डिज़ाइनर रियॉन फैब्रिक ले लिया है। तो ये प्रिंटेड भी है और साथ में इस पर एम्ब्रॉयडरी भी हुई है, जैसे आप देख सकते हैं रेशम वर्क भी है और सीक्वेंस वर्क भी है। तो काफ़ी अच्छा सा हमारा ये सॉफ्ट फैब्रिक है जिस पर इस तरह से डिज़ाइन है। सो ये मैंने हाफ मीटर ले लिया है, because ये कोटी वेस्ट लेंथ तक की है तो इसलिए हमने हाफ मीटर फैब्रिक ले लिया है। इसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने ये मल्टी कलर की टाजल्स लेस ली है। सो ये मैंने 2 मीटर ले ली है, जिसको हम अपनी कोटी के चारों तरफ लगाएंगे। एंड इसके बाद मैंने ये अस्तर लिया है। सो ये मेरा कॉटन का अस्तर है। मोस्टली इस अस्तर को हम अपने ब्लाउज़ में यूज़ करते हैं, तो ये हल्के वाला जो अस्तर होता है वो वाला है। तो ये मैंने 1 मीटर लिया है क्योंकि इसका अरज ज़्यादा नहीं होता। तो 1 मीटर को इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगे। इसकी फोल्ड वाली साइड हमने अपनी तरफ रखी है और जो ओपन वाली साइड है वो यहाँ आगे की तरफ रखी है। देखिए ये 4 लेयर है। अब देखिए ओपन वाली साइड में यहाँ पर मैं पिन लगा लूँगी ताकि जो फैब्रिक है इधर उधर ना भागे और एक दूसरे के साथ सिक्योर रहे। इसके बाद हमने बंद वाली साइड में यहाँ से अपनी कोटी की लेंथ लेनी है। तो शोल्डर से लेकर कमर तक की हमारी नॉर्मल जितनी भी लेंथ होती है टॉप पार्ट की, उससे 2 इंच एक्स्ट्रा लेंगे। जैसे मेरे टॉप पार्ट की लेंथ 15 इंच है तो मैं इसमें 17 इंच पर मार्क करूँगी। तो टोटल मैंने लेंथ 17 इंच ले ली है। 15 इंच मेरा टॉप पार्ट नॉर्मल कुर्ती का रहता है और 2 इंच मैंने इसमें बढ़ा लिया है, जो हो गया 17 इंच। तो 2 इंच एक्स्ट्रा हमने लेंथ में ले लेना है। इसके बाद यहाँ से हम अपने शोल्डर की मार्किंग करेंगे। तो क्योंकि ये कोटी है तो हम इसमें 1 इंच जो शोल्डर है वो एक्स्ट्रा लेंगे। जैसे नॉर्मली हम 7 इंच पर मार्क करते हैं तो यहाँ पर मैं 8 इंच पर मार्क करूँगी, क्योंकि इसकी जो सिलाई है वो अंडरग्राउंड होगी तो 1 इंच का सीमिंग अलाउंस चला जाएगा। तो टोटल मैंने 8 इंच इसका शोल्डर लिया है। अब यहाँ से हाफ इंच कंधे को डाउन कर देंगे इस तरह से। इसके बाद आर्म होल की लेंथ ले लेंगे। तो आर्म होल की लेंथ भी हाफ इंच एक्स्ट्रा लेनी है, तो 7.5 इंच पर मैं मार्क कर रही हूँ इस तरह से। अब यहाँ से हम अपने बस्ट का फोर्थ पार्ट मार्क कर लेंगे। तो यहाँ से मैंने 10 इंच पर मार्क किया एंड आगे की तरफ 1 इंच बढ़ा लिया सीमिंग अलाउंस के लिए। इसके बाद पहले हम बैक आर्म होल की मार्किंग करेंगे और हाफ से 0.75 इंच अंदर की तरफ फ्रंट आर्म होल की मार्किंग करेंगे। इसके बाद नीचे से हम अपनी कमर का फोर्थ पार्ट मार्क करेंगे। तो थोड़ा सा मैं लूज़ ले रही हूँ, इसलिए 8.5 इंच पर मार्क करके 1 इंच और बढ़ा लिया है सीमिंग अलाउंस के लिए। अब दोनों मार्क को एक दूसरे के साथ लाइन अप कर देंगे इस तरह से। इसके बाद हम अपने बैक नेक की लेंथ लेंगे, जो मैं 2 इंच ले रही हूँ क्योंकि ये कोटी है तो इसकी जो बैक नेक है वो ज़्यादा लेंथ में नहीं बनेगा। एंड जो इसकी विड्थ है वो हमने 3 इंच ली है। तो 2 इंच इसकी लंबाई है और 3 इंच इसकी चौड़ाई है। इसके बाद हम अपने फ्रंट नेक की लेंथ लेंगे। तो इसकी लेंथ मैंने 8 इंच ली है। अब यहाँ से हम इसको वी शेप इस तरह से मार्क कर देंगे। तो इसकी थोड़ी सी गोलाई भी आप ले सकते हैं इस तरह से।
सो यहाँ पर हमने मार्क कर दिया है। अब सबसे पहले हम अपने बैक नेक की कटिंग करेंगे। सो गाइज़, कोटी में बैक नेक ज़्यादा डीप नहीं होता, तो 2 इंच काफ़ी है। इसके बाद हम कंधे डाउन कर लेंगे और सबसे पहले हम अपने बैक आर्म होल की कटिंग करेंगे इस तरह से। और मार्जिन भी इसमें हमने ज़्यादा नहीं लेना होता है, बस 1 इंच काफ़ी है, क्योंकि हमने ऑलरेडी इसमें लूजिंग ली है कमर में भी। अब नीचे से कट करके इसको अलग कर देंगे। तो अस्तर पे हमने कोटी कट कर ली है। इसके बाद जो हमारा रियॉन वाला फैब्रिक है इसको कट करना है। सो अस्तर की हेल्प से ही हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए, इसको हमने पहले किनारे वाले साइड से डबल किया एंड इसके बाद इसको विड्थ में फोल्ड कर लिया। अब यहाँ से अस्तर को रखेंगे और इसके बराबर इसको चारों तरफ से कट कर लेंगे। सो मैंने बैक नेक पर कट करते हुए इसके चारों तरफ से कटिंग कर ली है। अब जो हमारा बैक वाला पार्ट है इसमें से निकाल देंगे और फ्रंट वाले पार्ट को दोबारा से इस तरह से फोल्ड करके रखेंगे, इसके ऊपर अस्तर रखेंगे और यहाँ से हम अपने आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग कर लेंगे और नेक की कटिंग करेंगे। सो गाइज़, अगर आप फ्रंट का नेक थोड़ा और डीप बनाना चाहते हैं तो आप 9 इंच तक की इसकी लेंथ ले सकते हैं। मैंने सिर्फ 8 इंच लिया है। अब इसी में से हम इसको सिलेंगे, पूरी जैकेट को यानी पूरी कोटी को हम अंडरग्राउंड सिलेंगे। अब बीच में से जो ये हमारा फोल्ड वाली साइड है यहाँ से हम इसको कट कर देंगे, यानी 2 लेयर इसकी अस्तर की होंगी और 2 लेयर इसकी रियॉन की होंगी। तो इस तरह से हमारे ये 4 पीस बन गए हैं। अब मैं आपको इसको अलग अलग करके दिखा देती हूँ। सबसे पहले हम अपना रियॉन वाला जो कोटी है उसको खोल लेते हैं इस तरह से। इसके बाद इसके ऊपर हम ये अपना अस्तर वाला फैब्रिक रखेंगे इस तरह से। अब हमने इसकी स्टिचिंग करनी है अंडरग्राउंड, तो दोनों आर्म होल को एक पैर का दबाव लेते हुए सिलेंगे और यहाँ से भी एक पैर का दबाव लेकर सिलेंगे। तो चलिए ये मैं आपको मशीन पर करके दिखाती हूँ। तो रियोन वाले फैब्रिक की राइट साइड अंदर रहेगी इस तरह से। सबसे पहले हम आर्म होल की तरफ से सिलेंगे। जो मार्जिन है यानी दबाव है इसका वो एक पैर के करीब लेंगे इस तरह से और आर्म होल की गोलाई में सिल देंगे। इसके बाद हम इसको नीचे से सिलेंगे। तो यहाँ से बराबर मिला के चेक करते हुए हमने फैब्रिक को पकड़ना है इस तरह से, और नीचे से भी हम यहीं से एक पैर का दबाव लेंगे, तो ज़्यादा नहीं लेना, अदरवाइज़ हमारी जो कोटी की लेंथ है वो कम हो सकती है। सो बस 1 इंच सॉरी यहाँ से हमने एक पैर का दबाव ही लेना है इस तरह से। अब जिस शेप में हमारी ये कोटी कटी है उसी शेप में हमने ये सिलाई करते जाना है इस तरह से। सो इसको सिलने के बाद अब हमने छोटे छोटे कट लगाने हैं। ध्यान से जो हमने सिलाई लगाई है वो कट नहीं होनी चाहिए। सो इस तरह से कॉर्नर में हम कट लगा लेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ साइड से ओपन है तो इसको बाहर की तरफ टर्न कर लेंगे और जितने भी हमारे कॉर्नर है उनको बाहर की तरफ अच्छे से निकाल लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर इसको आयरन से भी सेट कर सकते हैं, बट मैं कॉटन फैब्रिक के साथ बना रही हूँ तो इतना आयरन करने की ज़रूरत नहीं है। बस मैं अच्छे से कॉर्नर निकाल लूँगी इस तरह से। अब दूसरे वाले पार्ट को भी हम बिल्कुल इसी तरह से रेडी करेंगे। तो दूसरा वाला पार्ट यानी फ्रंट की कोटी के 2 पार्ट हमने कट किए थे, तो उसके दूसरे वाले पार्ट को भी देखिए हमने यहाँ पर इस तरह से रेडी कर लिया है। ये दोनों की रॉन्ग साइड है।
इस तरह से, और ये राइट साइड है। सो ऐसे हमने इसको अंडरग्राउंड सिला है। अब हम अपना बैक वाला पार्ट लेंगे, जो हमारी कोटी का बैक वाला पार्ट है ये वाला। इसके ऊपर हमने अपने ये दोनों फ्रंट के पार्ट रखने हैं इस तरह से। सो ये ध्यान से देखें आप, दोनों की राइट साइड जो है वो अंदर की तरफ रखी है हमने। अब इसके ऊपर हमने यहाँ से बैक वाला जो हमारा अस्तर है उसको रखेंगे। सो दोनों साइड से हमने ये साइड से जो फैब्रिक है वो एक पैर का दबाव हमने दोनों तरफ निकाल कर रखा है शोल्डर पर। आर्म होल की साइड से भी एक पैर का दबाव बाहर की तरफ रहेगा। अब इसके ऊपर हमारा ये अस्तर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो हमने ये जो बैक वाला पार्ट है ये भी हमने अंडरग्राउंड सिलना है, तो उसके लिए ये फ्रंट वाले पार्ट को थोड़ा अंदर रखेंगे और यहाँ से हम अपने आर्म होल की सिलाई करना स्टार्ट करेंगे इस तरह से। अब जो सिलाई का दबाव रहेगा वो सिर्फ एक पैर रहेगा, ज़्यादा नहीं लेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ आने के बाद जो हमारा फ्रंट वाला ये कंधी वाला साइड है, यहाँ से हमने बैक वाला जो हमारा फैब्रिक है कंधी का, दोनों साइड से एक पैर निकालना है, दोनों साइड से बराबर निकालेंगे और ऊपर की साइड से हम चारों लेयर बराबर रखेंगे। और अब ये हमने कंधी को सीधा सिलना है इस तरह से, और यहाँ से आधा इंच का दबाव लेंगे कंधी सिलते हुए। इसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने मार्क कर लिया है जो हमारा फ्रंट वाली कंधी है, यहाँ तक हमने निडल लाना है और इसको अब यहाँ से घुमाएंगे और जो हमारा बैक वाला नेक है इसकी सिलाई करेंगे और इसका भी जो दबाव है वो हम एक पैर का यानी 1 फुट का लेंगे। तो बैक वाला नेक भी हम इस तरह से बनाएंगे। इसके बाद अब हमने अपना ये फ्रंट वाली कंधी को यहाँ रखना है, सेम उसी तरह से दोनों तरफ एक पैर का फैब्रिक जो है हम यहाँ छोड़ देंगे और यहाँ लाकर हम निडल को घुमाएंगे इस तरह से। अब यहाँ से कंधी सिलेंगे हाफ इंच के दबाव पर और यहाँ पर हमने सिलाई लाकर रखनी है जहाँ पर हमने चौक का मार्क किया है यहाँ पर। इसके बाद अब यहाँ से हमने ये हटा देना है और अपना बैक वाला जो आर्म होल है वो सिलेंगे। तो देखिए ये जो हमारी कोटी है ये पूरी कोटी को हमने अंडरग्राउंड सिलना है। इसके बाद अब देखिए जो हमारा बैक वाली कोटी है इसकी नीचे वाली जो साइड है, सो यहाँ से कपड़े को बराबर मिलाकर रखेंगे अस्तर के और रियॉन के, और यहाँ से भी हमने एक पैर का ही दबाव लेना है और नीचे तक इसको बराबर सिलेंगे। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो में एक एक चीज़ अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर नहीं आई है तो आप मुझे कमेंट में पूछ लेना, मैं आपको और अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगी। तो देखिए इस तरह से हमने सिल लिया है। अब इसके बैक वाले जो हमारा आर्म होल है इसमें भी छोटे छोटे नॉचेस लगाएंगे। बैक का जो नेक है उसमें कट लगा लेंगे और दूसरे साइड का जो आर्म होल है इसमें भी कट लगा लेंगे। अब साइड से जो फिटिंग वाली साइड है यहाँ से हम अपने फ्रंट के दोनों पल्ले बाहर की तरफ निकालेंगे इस तरह से। सो ये हमारी जो कोटी है बाहर की तरफ टर्न हो गई है। अब ये नीचे से और साइड से मैं आपको दिखा देती हूँ, ये कुछ इस तरह से आई है फ्रंट से, यानी जो इसकी सीधी तरफ है ये कुछ इस तरह से रहेगी यहाँ से।
ये इसका सामने वाला पर्दा है और इसकी जो रॉन्ग साइड है वो मैं आपको दिखाऊंगी। पूरी जो हमारी Koti है वो बिल्कुल अंडरग्राउंड सिली है। यहाँ आप देख सकते हैं बहुत ही फिनिशिंग के साथ, कोई भी धागा, फैब्रिक की कोई भी धागा वगैरह नहीं दिख रहा होगा आपको। तो पूरी जैकेट को हमने अंडरग्राउंड सिला है। सिर्फ साइड की जो हमारी फिटिंग वाली साइड है वो हमने नहीं सिली है, वो फिटिंग करते हुए सिलेंगे इस तरह से। इसके बाद आर्म होल की साइड से बराबर मिलाकर रखेंगे फैब्रिक को, और जितना भी हमने मार्जिन छोड़ा था, यानी मैंने 1 इंच का मार्जिन छोड़ा था, तो उस 1 इंच के मार्जिन को छोड़ते हुए हमने यहाँ से फिटिंग लगा लेनी है। तो ये हमारी साइड की फिटिंग रहेगी। आप चाहें तो यहाँ पर मार्किंग भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने ज़्यादा फैब्रिक यानी ज़्यादा दबाव नहीं छोड़ा था, 1 इंच ही छोड़ा था, तो बस आइडिया से मैं 1 इंच को छोड़ते हुए फिटिंग लगा लूँगी। दूसरी साइड में हमारी यहाँ पर देखिए फिटिंग की मार्किंग है जो हमने Cutting के टाइम लगाई थी। अब इसी मार्किंग पर हम सिलाई कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, ये जो फिटिंग वाला फैब्रिक है इसको हमने सिर्फ अंदर से ओपन रखा है, इनकेस आपको बाद में लूज़ करना पड़े तो आप आसानी से कर सकते हैं, इसलिए हमने इसको अंडरग्राउंड नहीं किया। वैसे इसको हम अंडरग्राउंड भी सिल सकते हैं। तो बस देखिए ये हमारी जो Koti है वो सिल चुकी है। अब इसमें हमने लेस लगानी है। सो जो हमने मल्टी कलर की लेस ली थी उसको हमने इसके चारों तरफ लगा लेना है। सो ये लेस मैं फ्रंट वाली साइड में ही लगाऊंगी, यानी बैक की जो कमर है वहाँ नहीं लगाऊंगी क्योंकि मेरे पास इतनी लेस नहीं है। सो जितनी है मैं उसी के हिसाब से लगाऊंगी। तो फ्रंट की साइड से ये जो हमारी फिटिंग वाली साइड है यहाँ से मैं इस तरह से लगाना स्टार्ट करूँगी। तो इसको मैं एक ही सिलाई के साथ लेस को इसके ऊपर रखूँगी और यहाँ से सिलना स्टार्ट करूँगी। और जो हमारा जॉइंट है उसको मैं बराबर मिलाकर रखते हुए सभी कॉर्नर्स को शार्पली निकालूंगी और जितने भी बैक नेक और आगे की तरफ ये लेस है इसको लगाकर कंप्लीट कर दूंगी। सो इसी के साथ हमारी डिज़ाइनर जयपुरी जैकेट रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं बनाने में बहुत आसान और बहुत कम फैब्रिक के साथ इस तरह से ये जैकेट रेडी कर सकते हैं। अगर आप ये डिज़ाइनर जैकेट बना रहे हैं तो मेरी नेक्स्ट वीडियो भी आप ज़रूर देखें, क्योंकि इस जैकेट के साथ मैं टूलिप ड्रेस बनाने वाली हूँ जिसकी कुर्ती और शलवार कुछ इस तरह से रहेगी। सो गाइज़, इस तरह की टूलिप ड्रेस आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। सो कुर्ती और शलवार का जो वीडियो है वो यहाँ आप एंड स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, एंड ये दोनों वीडियो मैं आपको पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी, तो वहाँ से भी आप इस जैकेट के साथ ये कुर्ती शलवार बना सकते हैं। सो इसी के साथ वीडियो कंप्लीट होता है। वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा दें।